Best laptop for office work के लिए तो भी अगर आप office work में काम कर दो, अगर आपने MS office पे काम करना, जब कोई भी loaded file पे काम करना, जब कोई heavy software यूज़ करना चाहते हो, and अगर आपका budget 40,000 है, ये वीडियो में specially आपके लिए कर रहा हूँ, वीडियो को पूरा देखना, skip or मत करना, start करते हैं, सीध upgrade करने का option आपको नहीं देखने को मिलता है, जो कि सच में minus point आजाता है, अगर इसके में price देश की बात करूँ, आपको 41,000 के budget में MI notebook 14 देखने को मिल जाते है, इसका display quality बहुत ही है, build quality बहुत अगरी मिल जाते है, उसके साथ साथ भी अगर आप data इंट्रीस करते हो, अगर आ minus point भी आपको देखने को मिल जाता है, जो कि आप RAM को upgrade नहीं कर सकते, अगर RAM को upgrade करने का option मिल जाता है, तो या 12 GB ही अगर आपको देखने को मिल जाता है, तो इस laptop को मैं number 2 पर या number 1 पर ही रखता, because laptop पूरा loaded देखने को मिल जाता है, अगर आपने इस पे gaming बारा भी करनी है, आपको देखने को मिलेंगे, आपको inter thành reiterate डी ग्राफिकी भी देखने को मिल जाता है, आपको MX350 salam. वो आपको 47,000 के बज़े में देखने को मिलता है, तो इस बज़ेट अपने प्राइस से वह बहुत आगे निकल जाता है, तो मैं आपको रिक्मेंड निकलता है, तो आपको अपको अपर ग्रेट करने का उप्शन भी तो नहीं मिल रहा न थिक है, तो भई अगर आपने MI के और यह अब देखने को मिल देखने को मिल जाता है कौनने को यह अब तो स्के थोड़े-स rob quais को-alteam वा चाहते हैं अब ये बता दिखेंट वोमिल को दिखने को मिल जाता तो आप धेखने अगर आप जना चाहते हो अब बात के लेंटे cooking में स्पेड़िकीशन की थोड़ा से मैं आपको डीपली बता देता हूँ तो यह डिस्प्ले की बातों को 40-inch full HD plus डिस्प्ले देखने को मिल जाती है जो कि anti-glay display है प्रसासर की बातों को i5 10th generation के साथ देखने को मिलता है तो प्रसासर बहुत अगड़ा है ठीक है जाएगा 2GB के साथ लेकिन उसका प्राइज आपके बजट से अपर चल जाएगा ठीक है अप्रेणी सिस्टों की बात करो आपको विंटो टैम लाद दिया लेक्टेस्ट वर्जन 64-bit के साथ बैंटरी की बात करो आपको टैन आवर्स का बैंटरी बैकप प्रवाइड कर देता है प्लस आपको 65 वर्ट का फास चार्जर देखने को मिल जाता है प्राइज की बात करो आपको 41,000 के बजट में अब माइन नोटबूक 14 के वैसे यार लाइपटाव पूरा लोड़ेड है लेकिन माइनस पांट थोड़ा सा आ जाता है तो इस बटेर देंच में मैंने नमबर फाइग पर रखा और कोई भी रीजन नहीं देखने को मिलता है तो अगर आपका कान कोई ऐसा है कि आपको 8GP RAM बहुत है तो आपके लिए बहुत अगड़ा आप जा सकते हो मैंने लिंक परवाइड किया आपको description box में देखनी को मिल जागा भी आगे बात करते है नमबर फोग की बात करूं नमबर फोग पर यार मैंने रखी है HP 14 को तो यार बहुत बंदे मुझे मैं सही करते है कि मुझ बहुत जादा सही कर रहा है एंड इस से बहुत जादा सही कर रहा है वो कैसे सही कर रहा है आपको आगे पता चल जाएगा लेकिन अगर मैं बात करूं HP 14 की तो यार यह laptop आपको ब्लैक कलर में इसका कलर बहुत उट करता है ठीक है मैं आपको recommend भी करना जाता हूँ गर आपन है भी मिल जागी जिसको आप 16 GB तक expandable भी कर सकते हो तो यार अगर आपने कोई heavy software यूज करना है office work के लिए चाहिए या student ओपर ठीक है multitasking करनी है या अगर आपने daily use के लिए इस laptop को लेना है तो आप ले सकते हो easily normally आप काम कर सकते हो आपको कोई भी issue नहीं आने वाली यार आप जा सकते हो HP 14 के और अभी बात कर लेते हैं थोड़ी सी में स्पैसिलिकेशन तो यह डिस्प्ले की बातों को 14 इंच फुल एस्टी प्लस डिस्प्ले मिल जाते है जो की 16 refresh rate के साथ आती है प्रसासर की बातों को i3 10th generation के साथ में मिल जाता है आपको 11th generation के साथ में मिल जा आता हूं कि आप i3 11th generation के और चल जाए ना विकास वो latest प्रसासर है उसके आप प्रतों कोई प्रसासर यह नहीं अभी आरा ठीक है storage की बात करूं आपको 8GB RAM मिल जाती है आप अपग्रेट कर सकते हो 16GB तक प्लस आपको 256GB SSD देखने को मिल जाते है आपको 256GB मिल जागी आपको 4GB हो गया 4GB हो गया 6GB हो गया 8GB हो ठीक है उसका लेना देना नहीं होता RAM के साथ है लेकिन जो इंटीग्रेटर ग्राफिक कार होता है वो अपना जो लेता है RAM से ठीक है अगर आप मतलब आपको काम कर रहे हो ग्राफिक कार को कोई जरूरत बढ़ती है RAM की जा स्टोरेज की त प्लस आपको MS Office देखने को मिल जाता है 2019 वर्जन बैंटरी की बात करूं आपको साइवन आवर्स का बैंटरी बैकप परवाइड कर देता है प्राइस की बात को आपको 40,500 के बद्र में HP 14 देखने को मिल जाता है तो मैंने आपको बता दे प्लस मैं आपको कहा देना चाहता ह तो आप आई 3 11th generation के और चल जाना अगर आप extra थोड़ा सा पीकर ब्लैकर बहुत ही लगता है अगर कोई भी बंदा ब्लैक कलर में ले रहा है तो बहुत मुझे मैं ब्लैक कलर में लिए लिंक पर वैड़ किया आपको डिस्क्रीशन बॉक्स में देखने को मिल जागा अब आ आइडियापेτ शीम थ्री आई देखने को मल साथ आपको लिओनो व भॉप दिखने में में देखने को मल जाता है एड को स्पैस्फिफिकेशन भी बहुत अगरे में आपको स्सपैस्पी की बता देता हूं आपको आई 3 देखने को मिल एका 10th generation के साथ उसके बाद काution आपक प्लस आपको MS Office भी देखने को मिल जाता है 2019 वर्जन तो यहार में स्पेस्फिकेशन में आपको बता दिया लिनोग वो आइडिया बैट स्लिम 3 आई के यार स्पेस्फिकेशन के अकॉर्डिंग बहुत ज्यादा तगड़ा है प्राइस के अकॉर्डिंग बहुत ज्यादा सही ह को अगर आप जाते ह। आप जा सकते हो और गवरistor करते हैं लाइट वेट एंड स्टालीश डिजान देखने को मिल जाता है इसके कलर वगार आप बहुत प्यारे हैं आपको बहुत पसंद आने वाला है प्लस असूज एक ट्रस्टेड ब्रेंड है टॉप प्रेंड में से आता है तो भाई अगर आपने इस लैप्टॉप के और जाना है के साथ मेलना जो कि लेट स्ट पो साइसरा इसके अपकर कोई भी प्रसैसर नहीं देखने को मिलता प्लस आपको 8γb र्यम जातें एक्स्पेंडि Comms Spicy को मिल जाता है प्लस आपको अगलेई डी ब्रेंटा सभी कशल श्रील आप मैं इसकी वेड की बात करूं आपको वान केजी 800 ग्राम में असूस वीवोबिक अल्टरा फिफ्टिंग देखने को मिल जाता है मैं आपको जो में स्पैसिफिकेशन है थोड़े से बता देता हूं आपको डीपली थोड़ा सा पता कर देगा तो यह डिस्प्ले की बातों को फि 256 GB SSD देखने को मिल जाते हैं तो यार मैं आपको एक चीज़ रेकमेंट और करना जाता हूं अगर आपको वान टीवी एचली देखने को मिलते हैं यार उसकी और बिल्कुल भी मत जाना ऐसे मत देखना है कि आपको वान टीवी स्टूरे देखने हो मिलते हैं यार वान टीवी करूं आपको इंटीग्रेटरी ग्राफिक कार्ड मिल जाता हूं प्रेडी जेस्टिंग की बात करूं को विंडू टैम मिल जाते हैं प्लस आपको MS Office मिल जाता है अपर नहीं जा सकता है लेकिन अगर आप 5000 extra पे कर सकते हैं तो आपके लिए ब्राइस जैन्बुक जो मैंने आपको बता ही है वह आपके लिए ब्राइस्टरील जाती जो कि आप अपग्रेड कर सकते हो 16GB तक आपको 512GB SSD देखने को मिल जाते हैं प्लस आपको 2GB जो है graphic card देखने को मिल जाते हैं तो भी अगर आपने office work के लिए चाहिए अगर आपने ऐसा student यूज़ करना है उसके बाद भी अगर आपने कोई heavy software यूज़ करना है gaming करना जाते हो normal setting पर अगर आपने लेकिन मैं try करूँगा इसका link मैं provide कर दूँगा आपको description box में देखने को मिल जागा अगर आपने चाहओर करना है आप चाहओर भी कर सकते हो भी बात करते हैं इसके main specification की तो display की बात करूँ आपको 14-inch full HD plus display मिल जाते है जो कि IPS panel display है प्रसेसर की बातों को i5 10-inch generation के साथ मिलता है storage की बात करूँ आपको 8GB RAM मिल जाते है प्लस आप expandable भी कर सकते है प्लस आपको 512GB SSD देखने को मिल जाते है graphic card की बातों को Nvidia G4 MX350 देखने हो बलता है जो कि 2GB के साथ आता है प्रेडी system की बात करूँ आपको window 10 दे जाते है बैंटरी की बातों को 8 hours का बैंटरी लाग पर वाइड कर देता है 8 से कम ही करेगा भी अगर आपने को बैंटरी या वो ज्यादा नहीं ही लगने वाली ठीक है जी बीजी बात है नॉर्मल बात है ठीक है प्राइस की बात करूँ आपको 45000 के बज़र में इस सर्फायर 5 देखने को बल जाता है तो बैंट स्पेसिफिकेशन में आपको बता दिया इस सर्फायर 5 के इसको बज़र ट्रेंज में नबो वान पर इसलिए रखा भी अगर आप थोड़ा सा अग्र अपको क्रसकते को लैपटाप अगर आपको कुछ तो बैसे बहुत सत्थाइब अगर आपको बज़र 40,000 के उसको बात है नब स ungef आपको 37,000 के बदर में मिल जाता है जो कि सच में पैसावसोल लैप्टाप है तो यार अभी मैंने आपको इतने लैप्टाप बता दिये जो भी आप लेना चाहते हो सभी के लिए के मैंने पर वाइड की उन्हें अगर आप देखना चाहते हो चावुड करना चाहते हो जैसे भ अगराम पी कर लेए फॉलो लिंक को गारा यारा आपको डिस्क्रिप्शिन बॉक्स में देखने हो बेल जागा उसको चाहते हो करना भी में वेल कर नाच्ट वीडियो में ने वीडियो के साथ थैंक्यो करती करते हो आधा लेग कराँ करते हो जब द में वेल जागा इंक्पने सरा वाहते हो करते हो जो